Hello friends, I welcome you all to my YouTube channel easemyinvestment. आज की इस वीडियो में हम आपको एक ही SECTOR के दो ऐसे शेयर बताने वाले हैं जिनका रेट दस रुपये के आसपास चल रहा है और ये दोनों शेयर्स जो हैं बहुत ही अट्रैक्टिव वैल्यूएशंस पे ट्रेड कर रहे हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इन शेयर्स को एक्यूमुलेट करते हैं, करंट सीएमपी के आसपास लेते हैं, तो एक साल से कम समय में ये दोनों शेयर दुगने से ज़्यादा होने का पोटेंशियल रखते हैं। फ्रेंड्स, ऐसे काफ़ी सारे स्टॉक्स हैं जो काफ़ी अट्रैक्टिव वैल्यूएशंस पे ट्रेड कर रहे हैं। दो एक करेक्शन के बाद मार्केट में काफ़ी ज़बरदस्त रैली आई है, पर काफ़ी सारे सेक्टर्स ऐसे हैं जिन्होंने उस रैली में पार्टिसिपेट नहीं करा है या उतना पार्टिसिपेट नहीं किया जितना मार्केट बढ़ी है, और वहाँ पर अभी भी काफ़ी दमखम है और ये शेयर्स आने वाले टाइम में एक बड़ा री रेटिंग देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ऐसा ही एक SECTOR है बैंकिंग SECTOR. बैंकिंग SECTOR पिछले कुछ वीक्स में काफ़ी करेक्ट हुआ है, जिसका रीज़न था कि इकोनॉमी और जो में जो स्लो डाउन आया है और कोरोना पैंडमिक का सबसे ज़्यादा असर कहीं ना कहीं बैंकिंग SECTOR पे पड़ा है। पर फ्रेंड्स, काफ़ी ऐसे स्टॉक्स हैं जो काफ़ी अच्छे हैं और बहुत अट्रैक्टिव वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रहे हैं SECTOR में और जो आने वाले टाइम में बड़ा मल्टीबैगर बन सकते हैं। पहला जो स्टॉक है वो बैंक ऑफ महाराष्ट्र है। फ्रेंड्स, अट्ठारह सौ सत्तानवे उन्नीस सौ के आसपास ब्रांचेज हैं। करंट सीएमपी ग्यारह रुपये के आसपास चल रहा है, जहां इसकी बहत्तर सौ करोड़ की मार्केट कैपिटल है। इस पर्टिकुलर बैंक में ग्रॉस एनपीए, नेट एनपीए के फ्रंट पे हमें काफ़ी सुधार पिछले कुछ क्वार्टर्स में देखने को मिला है। दस परसेंट के आसपास जीएनपीए और चार परसेंट के आसपास नेट एनपीए। टोटल बिजनेस इसका ढाई लाख करोड़ के आसपास है और सरकार की इसमें तिरानवे परसेंट के आसपास की होल्डिंग है। आप समझिए, उन्नीस सौ ब्रांच है, बहत्तर सौ करोड़ की मार्केट कैपिटल है, लगभग तीन करोड़ के आसपास, तीन साढ़े तीन करोड़ के आसपास एक ब्रांच की वैल्यूएशन बैठती है अगर हम उससे कंपेयर करें। फ्रेंड्स, इस शेयर को हमने पिछले दो महीने पहले रिकमेंड किया था साढ़े ग्यारह रुपये के आसपास, वहाँ से इसने चौदह पंद्रह रुपये का नॉन स्टॉप मूव दिखाया था, जब काफ़ी न्यूज़ फ्लो बन रहा था कि कुछ प्राइवेट, कुछ गवर्नमेंट बैंक को सरकार प्राइवेट कर सकती है। अब वो न्यूज़ फ्लो कम हुआ, बैंकिंग से शेयर में करेक्शन आई, तो ये शेयर भी काफ़ी करेक्ट हो चुका है। फ्रेंड्स, आने वाले टाइम में ये बैंक स्टिल प्राइवेटाइजेशन का सबसे बड़ा कैंडिडेट है। ये जो है लास्ट जो मर्जर अनाउंस हुए थे उसमें मर्ज नहीं हुआ था। काफ़ी छोटे साइज़ का बैंक है जो इंडिपेंडेंट रन होना जिसका बहुत मुश्किल है। आने वाले टाइम में इसके प्राइवेटाइज होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। इसके अलावा भी ऑपरेशनल फ्रंट पे, एसेट क्वालिटी के फ्रंट पे इस पर्टिकुलर बैंक ने क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है। ग्यारह रुपये के आसपास पे अगर कोई इसको लेता है तो मोटा-मोटा मान के चलिए यहाँ खोने को कुछ नहीं है।
बैंकिंग SECTOR में जब दोबारा से एक रन देखने को मिलेगा तो ये स्टॉक यहाँ से ज़बरदस्त रिटर्न दे सकता है। और अगर प्राइवेटाइजेशन की न्यूज़ दोबारा आती है तो ये स्टॉक आपको एक बहुत ज़बरदस्त मूव यहाँ से दे सकता है। मोटा मोटा मान के चलिए अगले एक साल में ये स्टॉक 20 से 22 रुपये का टारगेट यानी लगभग यहाँ से 100 परसेंट का रिटर्न आपको दे सकता है। दूसरा स्टॉक है यस बैंक, जो कि बहुत ही वेल नॉन स्टॉक है और बहुत न्यूज़ न्यूज़ में रहा है पिछले कुछ टाइम में। फ्रेंड्स, इस स्टॉक ने जब एफपीओ आया था उसके बाद एक ज़बरदस्त रन दिया था अट्ठारह रुपये तक का, उसके बाद करेक्ट हुआ, लगातार एक रेंज में कंसोलिडेट कर रहा है। आपने इस स्टॉक में खास बात देखी होगी कि नीचे साढ़े बारह तेरह रुपये, ऊपर चौदह साढ़े चौदह, इसी रेंज में ये स्टॉक पिछले दो महीने से घूम रहा है। दो इस पर्टिकुलर टाइम पीरियड में बैंकिंग शेयर में ज़बरदस्त करेक्शन आई है, बस इस स्टॉक में कोई हमें फर्दर फ्रेश सेलिंग प्रेशर नहीं देखने को मिला, एक रेंज में ही कंसोलिडेट कर रहा है। सिर्फ आप ये मान के चलिए कि लगातार अच्छी न्यूज़ इस शेयर को लेकर आती रही हैं कि यहाँ पर बैंक ने लास्ट वीक रिपोर्ट किया था, इनका डिपॉजिट भी बढ़ा है, एडवांसेस भी बढ़े हैं, एसेट क्वालिटी भी सुधरी है। उसके बाद भी अंडर परफॉर्मेंस का जो कारण है वो यही है कि अभी जो स्लो डाउन बैंकिंग और इकोनॉमी में चल रहा है उसकी वजह से पूरा बैंकिंग SECTOR प्रेशर में है। बैंकिंग SECTOR जब चलेगा तो ये शेयर भी जो है काफ़ी अच्छा जो है रन आपको दे सकता है। फ्रेंड्स, इस पर्टिकुलर कंपनी में यस बैंक में वर्स्ट लगभग ख़त्म हो चुका है। एसबीआई की एंट्री आई, एफपीओ के बाद में इनकी कैपिटल रिक्वायरमेंट भी पूरी हो चुकी है। इन्होंने इवन जो आरबीआई से शॉर्ट टर्म बोरोइंग ले रखी थी इमरजेंसी फंड, वो भी सारा रीपे कर दिया है। एसेट क्वालिटी इंप्रूव हो रही है, एनपीए घट रहे हैं, बैंक के फंडामेंटल्स लगातार चेंज हो रहे हैं, इवन बिजनेस भी कंटिन्यूसली ग्रो कर रहा है और वर्स्ट इसके लिए ख़त्म हो चुका है। फ्रेंड्स, बैंकिंग SECTOR एक ऐसा SECTOR है जिसके बिना ना तो इकोनॉमी सर्वाइव कर सकती है। अगर इकोनॉमी को ग्रो होना है तो बैंक्स को तो ग्रो होना ही पड़ेगा। दो ये SECTOR काफ़ी प्रॉब्लम से गुजर रहा है, पर यहाँ पर वर्स्ट इसके लिए ख़त्म हो चुका है। और पीछे हमने देखा है कि एचडीएफसी बैंक के सीएमडी ने भी ये बात बोली थी कि बैंकिंग सेक्टर्स के अब आने वाले टाइम में जो है ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स काफ़ी पॉजिटिव हैं और काफ़ी जो है अच्छा बिजनेस बैंकिंग SECTOR को मिल रहा है। फ्रेंड्स, बैंकिंग SECTOR के बिना ना निफ्टी परफॉर्म कर सकता है ना मार्केट परफॉर्म कर सकता है। इवन निफ्टी में भी बैंक निफ्टी का बैंकिंग शेयर्स का ज़बरदस्त 25% के आसपास का वेटेज है। तो यहाँ पर आप मान के चलिए कि बैंकिंग के बिना मार्केट भी परफॉर्म नहीं कर सकती। सूनर और लेटर बैंक निफ्टी परफॉर्म करेगी, बैंकिंग शेयर्स परफॉर्म करेंगे। उसमें से आप ये दो शेयर ऐसे हैं जिनमें लगभग डाउन साइड कैप्ड है और अगले एक साल में 90 से 80% का रिटर्न ये आपको जनरेट करके दे सकते हैं। फ्रेंड्स, फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी हो feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Thank you.